दोस्तों, आजकल GERD यानी GERD बीमारी की प्रॉब्लम एक आम समस्या बनते जा रही है। तो आज हम लोग इसी तरह की प्रॉब्लम्स को कंट्रोल करने वाली एक बहुत ही बेहतरीन capsule Pantodac L capsule SR के बारे में पूरा कंप्लीट डिटेल्स में बात करेंगे। जैसे इसके company, compositions, फायदे और साइड इफेक्ट्स, इस्तेमाल करने के तरीके और doses और इसके price के बारे में जानेंगे। तो फ्रेंड्स, वीडियो को प्लीज़ आप लोग पूरा एंड तक जरूर देखिएगा ताकि हर एक चीज़ आसानी से समझ में आ जाए। और अगर आप लोग मेरे वीडियो पर पहली बार आए हैं तो चैनल को subscribe करके बेल आइकन को भी दबा लीजिएगा। मैं आप लोगों के लिए ऐसे ही नॉलेजेबल वीडियोज़ हमेशा लाता रहता हूं। तो चलिए फ्रेंड्स, हम लोग वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स, pantodac l capsule को जायडस कैडिला लिमिटेड कंपनी के द्वारा बनाया जाता है। अगर हम लोग इसके composition की बात करें तो इसमें लेवोसुलप्राइड पचहत्तर एम जी और पैंटोप्राजोल चालीस एम जी होता है। अब हम लोग इसके फायदे और इसके बेनिफिट्स के बारे में जान लेते हैं। तो फ्रेंड्स, pantodac l capsule दो दवाओं की कॉम्बिनेशन वाली एक बहुत ही बढ़िया दवा है और इसका उपयोग गैस्ट्रोएसोफेगल रिफ्लेक्स डिजीज, जिसे एसिड रिफ्लेक्स भी बोलते हैं, सीने में जलन, पेट में जलन और दर्द का इलाज करने के लिए किया जाता है। तो चलिए हम लोग इसके फायदों और इसके प्रॉब्लम्स के बारे में थोड़ा और डिटेल्स में समझने की कोशिश करते हैं। तो फ्रेंड्स, गैस्ट्रोएसोफेगल रिफ्लेक्स डिजीज, जिसे शॉर्ट में GERD यानी GERD भी बोला जाता है, इस बीमारी में पेशेंट के पेट में बहुत अधिक एसिड बनने लगता है। अधिक एसिड बनने के कारण छाती में जलन, छाती में दर्द, कभी-कभी इसका दर्द कंधा, गर्दन और हाथों तक भी चला जाता है। तब डॉक्टर ऐसी परेशानी को ठीक करने के लिए pantodac l capsule को देते हैं। ये दवा शरीर में बनने वाले अत्यधिक एसिड की मात्रा को कम कर देता है। तो मतलब GERD की प्रॉब्लम को कंट्रोल करने के लिए इस कैप्सूल का यूज करना लाभदायक होता है। इसके अलावा अपच की समस्या को कंट्रोल करने के लिए भी इस कैप्सूल का यूज किया जाता है। साथ ही खाना खाने के बाद हमेशा पेट फूला फूला लगना, पेट में सूजन, हल्का दर्द भी महसूस होता है और हमेशा पेट में कुछ न कुछ परेशानी महसूस जैसी समस्या को ठीक करने के लिए इस कैप्सूल का यूज किया जाता है। इसके अलावा फ्रेंड्स, GERD की समस्या होने से लंबे समय तक अक्सर पेशेंट को पता ही नहीं होता है कि उन्हें सीने में जलन और दर्द होने पर वो कभी-कभी चिंता और काफ़ी तनाव में भी चले जाते हैं। तो इन सभी प्रॉब्लम्स को कंट्रोल करने के लिए ये दवा बहुत ही लाभकारी है। दोस्तों, इस दवा के यूज करने के साथ अगर आप अपने खानपान और डेली के रूटीन यानी डेली के लाइफस्टाइल में सुधार करेंगे तो आप अपनी परेशानी से जल्द ही निजात पा सकते हैं। जैसे आपको उन सभी चीज़ों को खाने में अवॉइड कर देना है जिससे पेट में गैस और एसिड का निर्माण होता है। साथ ही जितना आप खाते हैं उसे थोड़ी कम मात्रा में भोजन करें और अपने वजन को घटाने का कोशिश करें। अब हम लोग इस कैप्सूल के साइड इफेक्ट्स के बारे में जानते हैं। तो फ्रेंड्स, इसके साइड इफेक्ट है डायरिया होना, सिर में दर्द होना, मुंह का सूखना और स्किन में रेशेस होना। इतने सारे इसके साइड इफेक्ट दोस्तों रेयर है, जल्दी होते नहीं है। होने से अपने डॉक्टर से ज़रूर कंसल्ट करिएगा। अब हम लोग इसके इस्तेमाल करने के तरीके और इसके doses के बारे में जानते हैं। तो दोस्तों, इसे सुबह और शाम दोनों टाइम खाली पेट इस्तेमाल करना है और लगभग पंद्रह से बीस दिनों तक यूज करने के बाद भी आपको अपने लक्षणों में सुधार महसूस नहीं दिख रही है तो दोबारा आपको डॉक्टर से कंसल्ट करने की ज़रूरत है। और अब हम लोग pantodac l capsule के प्राइस के बारे में जानते हैं तो इसका प्राइस तीन सौ अड़सठ रुपये पर दस कैप्सूल है। ये कैप्सूल आपके नज़दीकी मेडिकल स्टोर में मिल सकता है, साथ ही इसे आप ऑनलाइन भी मंगवा सकते हैं। तो फ्रेंड्स, मैं उम्मीद करता हूं कि आप लोग को इस वीडियो से रिलेटेड हर एक चीज़ आसानी से समझ में आ गई होगी। फिर भी अगर आप लोग के मन में किसी तरह का सवाल या सुझाव है तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में लिख भेजें, हम उसका time to time जरूर रिप्लाई करेंगे। अगर ये वीडियो आप लोग को अच्छा लगा है तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे channel medicine enquiry and health tips को subscribe कर दें और बेल आइकन को दबाएं ताकि आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। तब तक दोस्तों आप लोग स्वस्थ रहें, मस्त रहें। फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ। धन्यवाद।